हम अपने देश की ऋषियों के द्वारा प्रमाणित परंपरागत रूप से जीवित इन दिव्य औषधियों के संदर्भ में चर्चा कर रहे हैं। अभी मैं बैठा हुआ हूँ जिस औषधीय पौधे के पास, उसका नाम है गोखरू। यह छोटी गोखरू का पौधा है। आप फूल देख रहे हैं, फूल के साथ में इसके फल को भी आप देख रहे हैं। फूल और फल से युक्त यह गोखरू ट्रिबुलस टेरेस्ट्रिस, यह अमृत है आपके गुर्दे के रोगों के लिए, किडनी प्रॉब्लम के लिए। आज दूषित वातावरण, गलत खान पान और आप चाह करके भी एक तो मिर्च मसालेदार और पिज्जा, बर्गर और फास्ट फूड, जंक फूड, इनका सेवन तो बहुत अहितकर है। आप चाहते हैं कि मैं सिर्फ सब्जी, रोटी, दाल भात इनके सेवन से ठीक रहूं, तब भी हमारे यहाँ जो अन्न है वह भी बहुत सारे नानाविध कीटनाशक, पेस्टिसाइड और दूसरी चीज़ों के द्वारा, केमिकल्स के द्वारा वो इतना जहरीला हो गया है कि सामान्य अन्न खाने वाला संयमित व्यक्ति भी आज रोगों से ग्रसित होता जा रहा है। यह देश की बहुत बड़ी समस्या है और देश का दुर्भाग्य है जो पूरे वर्ल्ड के अंदर जो प्रतिबंधित पेस्टिसाइड हैं, जो कीटनाशक हैं, वह आज हमारे देश में भी धड़ल्ले से वो प्रयोग किया जा रहा है। और हमें तो कहीं इसमें षड्यंत्र की बू नजर आती है कि पहले उन खाद्यान्न में उस तरह के पेस्टिसाइडों को डाला जाता है और डाल करके उसमें से जो अन्न पैदा किया जाता है, यानी अन्न के द्वारा हम व्यक्ति को रोगी करते हैं, रोगी करके फिर बहुत सारे औषधियों के द्वारा ठीक करने का दम्भ भरते हैं। तो आवश्यकता है कि हम उस चीज़ से बचें। हालांकि बहुत सारी जो अच्छी कंपनियां हैं, अच्छी कंपनियों का जो आटा है वो लोग शायद गेहूं को साफ करके, धो करके, पीस करके वो गेहूं आटा बनाते हैं। फिर भी हमें प्रयत्न करना चाहिए कि गेहूं को हम खरीदें तो फिर घर में ला करके, धो करके, अच्छी तरह से साफ करके, सुखा करके तब हम उसका प्रयोग करें, तो जो उसका जो कीटनाशक बाह्य रूप से जो दवाई का छिड़काव है उसके काफ़ी अंश में हमें उससे राहत मिल जाएगा। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उस आटे का यदि भरसक हो सके तो अपना गेहूं खरीद करके, आटा पिसवा करके तब आप उस आटे का प्रयोग करें। दूसरी चीज़, जो पेस्टिसाइड का जो असर है हमारे शरीर पर, सबसे ज़्यादा जो असर हुआ है हमारे लीवर, हमारी किडनी पर, हमारे हार्मोनल ग्लैंड्स पर।
तो आज महामारी की तरह से बढ़ती हुई कैंसर की बीमारियां और लीवर की परेशानियां और उससे भी ज़्यादा कहीं आज एक भयानक रूप लेकर के उभरता हुआ आपकी किडनी की समस्या, आज एक भयानक रूप से किडनी की समस्या उभर रही है। तो उससे यदि हम बचना चाहते हैं तो अपने आहार को, अपने खान पान को पहले तो हम शुद्ध करें। और जरूरी है, आयुर्वेद में पहले से ही ऋषियों ने कहा था वेगान न धारय, कि वेगों का धारण न करें। यदि आपको बहुत मूत्र का वेग है आप रोकते हैं, मल का वेग है आप रोकते हैं, तो उससे जो आपका ये स्टमक, जो पेट का जो भाग है, जो हमारा लोअर पार्ट है, उसके ऊपर उससे जोर पड़ेगा, उससे किडनी के ऊपर भी गलत असर पड़ेगा। एक तो खाने में शुचिता, संयमितता और आहार की शुद्धता, शुद्धता के साथ साथ में शरीर में वेगों का धारण न करें, चिंता से बचें, तनाव से बचें। ये निश्चित रूप से मैं आज इस जड़ी बूटी के वर्णन के साथ में यह निवेदन करना चाहता हूँ हमारे सभी देशवासी भाइयों बहनों से, माताओं और बुजुर्गों से कि ठीक है, संसार में आदमी आता है तो संघर्षमय जीवन को भी जीता है, पुरुषार्थ भी हमने किया, सुख को भी हमने भोगा, तो दुख को भी हमें ही भोगना होता है। परिस्थितियां आती हैं, पर वो परिस्थितियों की प्रतिकूलता से हम विचलित न हो, यह बहुत ज़रूरी है। और आप यदि नियमित रूप से प्राणायाम करते हैं तो मैं निश्चित रूप से पूर्ण दृढ़ता के साथ, पूरे विश्वास और दावे के साथ कह सकता हूं कि आप अपने स्ट्रेस से, तनाव से और इस तरह के तनावजन्य रोगों से धरती के अंदर, इस पूरे विश्व के अंदर आज मॉडर्न साइंस ने बहुत रिसर्च कर लिया है। रिसर्च में एक यह भी रिसर्च हो चुका है कि जितनी भी बीमारियां हैं उनका मूल कारण स्ट्रेस है, कि तनाव बढ़ने से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। तो हम तनाव से बचें। परिस्थितियों से नहीं बच सकते, कोई बात नहीं, ये संसार की घटनाएं, विपत्तियां और आपदाएं तो आएंगी, आज किसी के साथ हैं, कल हमारे साथ भी हो सकती हैं, पर इन आपदाओं और विपदाओं में हम विचलित न हो सके, ऐसी शक्ति और सामर्थ्य योग और प्राणायाम से आएगा। फिर भी हमारे शरीर में कोई व्याधियां आ भी गई तो उन व्याधियों को दूर करने के लिए हमारी आस पड़ोस की यह औषधियां हमारे काम आएंगी। इन औषधियों से हम उन रोगों से बच सकेंगे। तो हम आज चर्चा कर रहे हैं इस गोखरू के संदर्भ में। यह गोखरू किडनी के लिए अमृत है, एक रामबाण है। हम किडनी के लिए जो औषधि देते हैं उसके अंदर वृक्क दोष हर क्वाथ वो देते हैं, उसके अंदर गोखरू, पुनर्नवा मूल, पाषाण भेद, वरुण की छाल, और मेथी, यह सब उसके अंदर है, तो उसमें से यह प्रमुख द्रव्य है गोखरू। आज हमारे देश में ये गोखरू सर्वत्र होता था। मैंने राजस्थान में, गुजरात में, हरियाणा में, पंजाब में, बिहार में, बंगाल में, हर जगह इसको पाँच सात साल पहले बहुत देखा। पर ताज्जुब की बात है कि सिर्फ पाँच सात साल में ही यह बहुत लुप्त प्राय सा हो गया है। आज यह पौधा बहुत कम देखने को मिलता है। यह हम सब के लिए चिंता का विषय है। जड़ी बूटियां नहीं रहेंगी तो हम इन रोगों को इन जड़ी बूटियों से मुक्त करने का जो स्वप्न है वो उसको कैसे पूर्ण कर पाएंगे। गोखरू जो सर्वत्र उगा करता था, इतना उगता था कि बाहर जंगल में, सड़क में चलते समय किसान और राह में चलने वाले राहगीर परेशान हुआ करते थे। आज हमारा देश इस गोखरू को देखने से भी कहीं मोहताज ना हो जाए, मुझे चिंता है। अभी श्रद्धेय स्वामी जी के कार्यक्रम के संदर्भ में मुझे अफ्रीकन देशों की यात्रा करने का अभी अवसर मिला। कुछ समय पूर्व, कुछ माह पूर्व मैं अफ्रीकन देशों में होकर के आया हूँ। वहां मैंने देखा खेतों में, जंगल में इतनी मात्रा में गोखरू है और इतनी सुंदर गोखरू है, जितनी सुंदर ये है जैसे अभी स्वच्छ वातावरण में हमारे इस खेत में, हमारी इस वाटिका में इस गोखरू को पनपने का बहुत मौका मिल रहा है। तो ये छोटे गोखरू का ये काफ़ी बड़ा दाना है, काफ़ी बड़ा दाना हम इसको मानते हैं, ये अच्छा दाना है। इससे भी हृष्ट पुष्ट दाना हमने उन अफ्रीका के देशों में देखा। तो मैं कह सकता हूँ कि हम जिस देश के अंदर यह जड़ी बूटियां अमृत की तरह से अपनाई जाती थी, आज उस देश से कहीं वो अमृत जीवनदायिनी पौधे कहीं लुप्त न हो जाए। और वहाँ पर आज इन जड़ी बूटियों का प्रयोग का पता नहीं है, इसलिए वहाँ वो सुरक्षित हैं। कल हमारे यहाँ ख़त्म हो जाए और वहाँ वो जड़ी बूटी का प्रयोग प्रारंभ कर दें और कल कहीं ऐसा ना होना पड़े कि हमारे यहाँ होने वाला पौधे पता चल रहा है कि विदेश से आयातित होकर के हमारे यहाँ आ रहा है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम इन पौधों की।